Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग pharmacotherapeutics का चैप्टर नंबर टू बी, है ना। टू बी में हम लोग क्या पढ़ रहे थे? Respiratory system, lecture number two और टू बी का ये लास्ट लेक्चर है, ठीक है। उसमें दो ही टॉपिक थे, अस्थमा और copd, यानी कि respiratory system में जो हमको डिजीज वगैरह पढ़नी थी जिनके बारे में दो ही थी हमारे पास। अब copd क्या है? Chronic obstructive pulmonary disorder. Chronic मतलब खतरनाक तरीके से, ठीक है ना। और ऑब्स्ट्रक्टिव हो गया अपना, क्या कहते हैं, जो ब्लॉक हो रखा है, पल्मोनरी हो गया लंग्स, और उसका डिसऑर्डर हो गया ये। क्लियर है? क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर क्या होता है ये? तो यहां पे ध्यान रखना, जो हमने इससे पहले लास्ट लेक्चर में क्या सीखा हुआ है, अस्थमा को, ठीक है ना, तो उसको जरूर ध्यान में रख लेना, क्योंकि यहां बच्चा थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, ठीक है। देखो copd जो है ये दो चीजों का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। इसमें पहला कॉम्बिनेशन क्या है? ब्रोंकाइटिस, जिसको हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं ये अस्थमा से रिलेटेड है ये, ठीक है ना। एक क्या होता है ब्रोंकाइटिस, यानी कि एक नॉर्मल हमारी एयरवेज ऐसी होती है, फिर क्या होती है, ये जकड़ जाती है, अंदर म्यूकस भर जाता है, छोटी हो जाती है, ब्रोंकाइटिस हो गया, जो कहीं ना कहीं हमारे अस्थमा से रिलेटेड है। एक चीज इसमें और होती है जो मैंने अस्थमा में बता रहा था, बार बार कह रहा था, अस्थमा में एल्वियोलाई अफेक्टेड नहीं थी, यहां पे मेरे पास क्या हो गई है, एल्वियोलाई अफेक्टेड हो गई है। एल्वियोलाई जो है ना, ये देख रहे हो, एक दो तीन चार, ये बीच की सारी इनकी लेयर टूट जाती है और ये हट जाती है और ये एक हो जाती है। अब इनका इससे क्या होता है, सरफेस एरिया डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो एल्वियोलर मेम्ब्रेन्स ब्रेकडाउन, ये दो कंडीशन ध्यान रखनी है, ब्रोंकाइटिस और एम्फाइसेमा। जब ये एल्वियोलर, एल्वियोलाई ब्रेकडाउन करती है, इनकी लेयर ब्रेकडाउन करती है मेम्ब्रेन्स एल्वियोलाई की, उस कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, एम्फाइसेमा। और जब यहां पे इंफेक्शन हो रखा तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रोंकाइटिस। तो हम लोग कह सकते हैं अस्थमा में ब्रोंकाइटिस वाली कंडीशन थी, यहां पे ब्रोंकाइटिस प्लस एम्फाइसेमा दोनों की मिक्स कंडीशन है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो बस अब यहां तक अगर बात समझ में आ गई तो लगभग काफी सारी चीजें यहां पर क्या है अस्थमा वाली हम लोग उठा के देख सकते हैं। फिलहाल देखते हैं यहां पर क्या है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज या disorder, chronic obstructive pulmonary disease, ठीक है, या डिसऑर्डर कुछ भी कह लो, ये जो क्रॉनिक इंफ्लेमेटरी लंग डिजीज, ठीक है ना, एक क्रॉनिक इंफ्लेमेटरी होता है, लंग डिजीज है, that causes obstructed air flow from the lungs. Again वही आ गया, ऑब्स्ट्रक्शन वहां पे भी था, ऑब्स्ट्रक्शन यहां पे भी है, ठीक है ना। तो यहां पर क्या है, obstructed air flow from the lungs, lungs में जो एयर फ्लो है वो क्या ऑब्स्ट्रक्ट हो गया है, यहां पर एयर फ्लो क्या कर गया है, ब्लॉक हो रहा है पूरी तरीके से, पूरी तरीके से नहीं कहेंगे, काफी हद तक। अस्थमा में उतनी ज्यादा वैसी कंडीशन नहीं थी, नॉर्मल जब अस्थमा नहीं है तो ठीक है वो, लेकिन यहां पर क्या है, एयर फ्लो ही क्या हो रहा है, गड़बड़ हो गया है, ठीक है। अभी हम कंडीशन समझेंगे दोनों की, दोनों में क्या डिफरेंस है मेन, ठीक है। तो ऑब्स्ट्रक्शन वहां पे भी था, लेकिन क्या डिफरेंस है दोनों के ऑब्स्ट्रक्शन में, इसके लास्ट में आएगा, ठीक है। और क्या हो गया है अब, इसकी जो नलियां हैं यहां पर, ठीक है, इसके जो ये पाइप्स हैं यहां से क्या है, हवा नहीं जा पा रही है। आगे आते हैं, क्या कह रहा है अभी, it is also called chronic obstructive lung disease भी कहते हैं इसको हम लोग, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवे डिजीज भी कहते हैं, क्रोनिक एयरफ्लो लिमिटेशंस भी कहते हैं, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव रेस्पिरेटरी डिजीज भी कहते हैं। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग क्या है ये एक copd एक लंग डिजीज है। It is a lung disease characterized by chronic obstruction, जिसमें बहुत ही ज्यादा क्या हो गया है, ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो गया है, ठीक है, of lungs air flow, lungs के एयर फ्लो में ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो गया है, that interfere, जो बाधा डाल रही है, इंटरफेयर कर रही है, दखलंदाजी दे रही है विद नॉर्मल ब्रीदिंग, हमारी नॉर्मल ब्रीदिंग नहीं होने दे रही है, उसमें इंटरफेयर कर रही है, and is not fully reversible, ये पूरी तरीके से रिवर्सिबल भी नहीं है, इस टर्म्ड एज copd. ये बड़ा डिफरेंस आता है, it is not reversible, asthma में ऐसा नहीं था, ठीक है ना। आगे आते हैं, what are the types of copd. copd types की अगर बात करें, ठीक है, तो दो कंडीशन है यहाँ के अंदर। copd includes two main types, इसकी दो कैटेगरी हैं, एम्फाइसेमा और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। और जनरली क्या रहता है, कंबाइंड रहता है जिसको होता है ये। This affect the air sacs in your lungs, है ना, एयर सैक्स मतलब एल्वियोलाई, क्या इफेक्ट हो रहा है यहां पर, alveoli as well as the walls between them, जो उनके बीच की दीवार होती है ना, इसको भी अफेक्ट करता है ये। Alveoli become damaged and are less elastic, ये डैमेज हो जाती है और फूलना कम कर देंगे। हम सांस लेते हैं तो बैलून की तरह फूलती है, अपने अंदर हवा भरती है, अब ये फूल नहीं पाएंगी तो सांस लेने में दिक्कत आएगी। Chronic bronchitis, in this the lining, lining मतलब जो परत होती है of your airways constantly irritated, जो अंदर की परत है वो लगातार इरिटेट हो रही है, उसमें मतलब एक इरिटेट करने का मतलब क्या है, मान लो कोई तुम बैठे हो, कोई तुम्हें बार बार पिंच हुआ है तो तुम इरिटेट हो रहे हो, तो इरिटेट करने का मतलब क्या है, वो लगातार एक्साइट हो रही है, उससे स्टिमुलस मिल रहा है, ठीक है। एंड इन्फ्लेम्ड, क्या हो जाती है फिर वो इन्फ्लेम्ड हो जाएगी, इन्फ्लेमेशन हो जाएगा। This causes the lining to swell, अब वो स्वेल हो जाती है, सूज जाती है और म्यूकस ढेर सारा अपने अंदर से म्यूकस निकालने लगती है। That is called chronic bronchitis. Ultimately chronic bronchitis का मतलब क्या है, सूज गई है और अपने अंदर से क्या निकाल रही है, म्यूकस निकाल रही है। क्लियर है सिंपल भाषा में। If you have COPD, less airflow in and out of your airways because of one or more problem. अगर copd है तो तुम्हारे लंग्स में से बहुत कम हवा अंदर जाएगी और बाहर निकलेगी। क्यों? The airways and air sacs in your lungs become less elastic, क्योंकि वो लेस इलास्टिक हो गए हैं शायद इसलिए। The walls between many of the air sacs are destroyed. अब खुद सोच के देखो, ठीक है, एक दो तीन, ये सब पास पास में होते हैं, चार पांच। अब देखो यहां से यहां से चारों तरफ से हवा जा सकती है, है ना, यहाँ सब कैपिलरीज थी। अब ये सब इनकी दीवारें टूट गई, ठीक है। अब सपोज ये जितनी दीवारें थी सब टूट गई हैं और ये कुछ एक बन गया है। तो देखो अब हवा केवल यहाँ से जा सकती है, लेकिन यहाँ से यहाँ से जो हवा थी वो नहीं जा पा रही है, तो इसका सरफेस एरिया क्या कर गया है, डिक्रीज कर गया है। सरफेस एरिया क्या कर गया है, डिक्रीज कर दिया है। जो ये वाले पार्ट से भी पहले एक्सचेंज हो रहा था, अब तो इसमें ये वाला पार्ट है ही नहीं, ये वाला पार्ट है ही नहीं, ये वाला पार्ट है ही नहीं, केवल बाहर बाहर का पार्ट रह गया। तो सरफेस एरिया क्या कर गया, डिक्रीज कर गया, है ना। तो walls between many of the air sacs are destroyed, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया डिक्रीज कर जाएगा। तो walls of the airways become thick and inflamed, जो दीवारें होंगी वो मोटी हो जाएँगी और इन्फ्लेमेशन हो जाएगा उनमें। The airway make more mucus than the usual and can become clog. अब बहुत ज्यादा म्यूकस निकालेंगे तो होगा क्या, म्यूकस ही भरा हुआ है, रास्ता ब्लॉक हो रखा है यहाँ पर। तो इस तरीके से ये सारे कारण हैं कि तुमको क्या है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है जब copd होता है, तो इनमें से कोई एक कारण हो सकता है या सारे कारण हो सकते हैं, डिपेंड करेगा। आगे आते हैं एटियोपैथोजेनेसिस पे आते हैं इसकी। एटियोलॉजी, कॉज, जो अस्थमा वाले कॉज थे वो सारे यहाँ लिख सकते हो, ठीक है। फिर भी बता दे रहा हूँ, मेन यहाँ पे दोनों में क्या रहेगा, स्मोकिंग रहेगा। जेनेटिक फैक्टर हो सकता है, ठीक है। जेनेटिक फैक्टर का इसमें ध्यान रखना, एक हमारे पास होता है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन डेफिशिएंसी, ठीक है ना, ये copd में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, ठीक है ना। इसका क्या रोल रहता है अभी हम देखेंगे इसमें। इसकी डेफिशिएंसी होने की वजह से प्रोटीएज एंजाइम जो होता है, ठीक है, आ, जो प्रोटीएज एंजाइम होता है लंग्स, ठीक है, यहाँ पे समझते हैं हम इसको थोड़ा सा, ये हम्म, कहाँ गया, ठीक है, जो प्रोटीज एंजाइम होता है उसका फंक्शन क्या होता है, बढ़ जाता है। अब ये प्रोटीज एंजाइम क्या होता है, जो अल्फा एंटीट्रिप्सिन होता है ये एंटी प्रोटीएस निकालता है। क्या निकालता है ये, एंटी प्रोटीएस, ठीक है। अब हुआ क्या, इंक्रीज क्या होगी, प्रोटीएस फंक्शन। तो यानी कि प्रोटीएस फंक्शन क्या करता है, लंग्स को क्या करता है, तोड़फोड़ मचा देता है लंग्स में, टिश्यूज वगैरह की, ठीक है ना। तो ये प्रोटीएस फंक्शन जब बढ़ जाएगा तो लंग्स के टिश्यूज की तोड़फोड़ बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वहां के टिश्यूज क्या होते हैं, डैमेज होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जो इसकी डेफिशिएंसी की वजह से प्रोटीएस की, प्रोटीएस बढ़ता है, ठीक है ना। फैमिली हिस्ट्री हो सकती है, ये आरटीआई एक अलग से पॉइंट आना चाहिए था, ठीक है ना, यहां डाल देता हूं मैं। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इंफेक्शन हो सकता है, सिगरेट स्मोकिंग हो सकती है, passive smoking, occupational exposure, occupational मतलब जो काम से होता है हमें, और एयर पोल्यूशन हो सकता है, यानी कि सारी कंडीशन लिख सकते हो जो अस्थमा वाली थी। पैथोजेनेसिस की बात करें तो देखो यहां पर ध्यान से समझना, जेनेटिक और एनवायरमेंटल दोनों जगह से क्या हो सकता है, क्रिएशन हो सकता है। जेनेटिक में अल्फा वन एटी डेफिशिएंसी कमी से, और एनवायरमेंटल में बहुत सारे कुछ भी ले लो, लॉन्ग टर्म स्मोकिंग, पॉल्यूशन या इन्फेक्शन, कुछ भी हो सकता है। अब पहले एक देख लेते हैं, अपने पास क्या है, अल्फा वन एटी की डेफिशिएंसी हो गई है। Lungs ability to prevent damage to lung tissue, lungs की खुद के पास एक क्षमता होती है कि लंग्स के टिश्यू को डैमेज होने से बचाएगा, वो इसकी डिक्रीज कर जाती है। क्यों? क्योंकि प्रोटीएस को खत्म करने के लिए इसके पास क्या है, चीजें अब नहीं बन पा रही हैं क्योंकि अल्फा वन की कमी हो गई है। अब ये क्या कर दे रहा है, इसकी वजह से फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल होते हैं ना ऑक्सीजन वगैरह जो डैमेज करते हैं टिश्यूज को, ये भी डैमेज करते हैं, वो बढ़ गए हैं। Inactivation of lung anti protease, lungs के जो एंटी प्रोटीएज थे वो क्या हो गए, इनएक्टिवेट हो गए, ठीक है ना, वो क्या हो गए, इनएक्टिवेट हो जाते हैं। आगे आते हैं lungs inflammation, oxidative stress, oxidation बढ़ गया उनका, इंफ्लामेटरी साइटोकाइंस वो बढ़ गए हैं, प्रोटीएज फंक्शन वो बढ़ गया है। अब अल्टीमेटली हो क्या रहा है, continued repeated injury to the bronchial tree. अब क्या होता है, जब ये सारी कंडीशन इन लोगों ने मिलकर क्रिएट करी है तो लगातार जो ब्रोंकियल ट्री है हमारे पास, यानी कि पूरा जो फेफड़ों का स्ट्रक्चर होता है इस टाइप से, इसको ब्रोंकियल ट्री, ट्री बोल दिया जाता है। क्या बोल दिया जाता है, ब्रोंकियल ट्री। ये क्या हो रहा है, लगातार इसको इंजरी हो रही है। इसके इंजरी होने की वजह से अब क्या होगा, इन्फिल्ट्रेशन ऑफ इंफ्लेमेटरी सेल्स, जो इंफ्लेमेटरी सेल्स होते हैं स्पेशली न्यूट्रोफिल्स, यानी कि जब इन्फ्लेमेशन हो रहा है तो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी से बचाने की कोशिश करेगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं न्यूट्रोफिल्स की एंट्री होती है, गॉबलेट सेल की एंट्री होती है जो कि म्यूकस बनाते हैं बहुत सारा, ठीक है। Death of airway epithelium ciliated cell, और जो एपिथेलियम होते हैं, सबसे ऊपर की परत होती है, आप एपिथेलियम समझते होगे, फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा, जो एपिथेलियम होती है, लेयर होती है, वो एयरवेज की ब्रेक होना स्टार्ट हो जाती है। ये सब मिलकर क्या कर रहे हैं, इसकी वजह से क्या हो रहा है, एयरवे फाइब्रोसिस एंड नैरोइंग, जो रास्ते हैं उनमें फाइबर हो जा रहे हैं, जकड़ जा रहे हैं, मोटे हो जा रहे हैं और पतले हो जा रहे हैं। भाई मोटे हो जाएंगे तो बीच का रास्ता पतला हो जाएगा। म्यूकस ट्रैप्ड इन एयरवे, पूरे में क्या भर गया है, म्यूकस, कफ सा भर गया है। Serve as a nidus for infection. अब जो म्यूकस है वो नाइडस मतलब एक तरह घोंसले का काम करेगा, किसके लिए, इन्फेक्शन का। वहां पर इजीली बैक्टीरिया अपना पनप सकता है। अब इसकी वजह से क्या होगा, जब लंग पैरेन्काइमा डिस्ट्रॉय हो गई है, increase proteolytic destruction of lung parenchyma, जो लंग की पैरेन्काइमा डिस्ट्रॉय हो गई है। अब इंक्रीज, सॉरी डिक्रीज हो गया एयरवे इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी डिक्रीज कर जाएगी तो रिकॉइल एबिलिटी वापस से खींचने की वो खत्म हो गई। Structural support for airway patency, यानी कि स्ट्रक्चरल सपोर्ट जो एयरवे को आने के लिए रास्ता देना चाहते थे वो एयरवे की पेटेंसी खत्म हो गई, डिक्रीज कर गई। Permanent enlargement of alveoli, alveoli permanent इतनी रह गई, यानी कि वो हवा को बाहर निकालने में सक्षम नहीं है। Trapping of air within lungs, airway narrowing and collapse, airway पतले हो जाएंगे और हो सकता है कोलैप्स हो जाए, चिपक जाए। हाइपर इन्फ्लेटेड लंग्स, बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन, वो हो जाएगा, इन्फ्लेमेशन हो जाएगा। Bullae, easily ruptured air sacs on lung surface, lungs के सरफेस पे जो एयर सैक्स होंगे वो इजीली क्या हो जाएंगे, रप्चर्ड हो जाएंगे। तो जब ये एयर सैक्स रप्चर्ड होंगे तो ये क्या क्रिएट करेगा, एम्फाइसेमा। और ये चीज क्या क्रिएट करेगी, जिसमें नैरोइंग हो रही है, म्यूकस हो रहा है, ये ब्रोंकाइटिस, ये दोनों मिलकर क्या क्रिएट करेंगे, copd. तो इस तरीके से इसकी पैथोजेनेसिस है, ठीक है। अब इसमें तुम लोग एक काम कर सकते हो, देखो मैं बता दूं तुम लोगों को, जैसे किसी को कोई दिक्कत है तो क्या लिख लेगा, जेनेटिक एनवायरनमेंट, जेनेटिक के बाद ये लाइन, इसमें से कोई एक लिख लेगा वो, ठीक है, फ्री रेडिकल लिख लेगा, चलो मान लिया फ्री रेडिकल लिख लिया। फिर यहाँ से लंग्स का इन्फ्लेमेशन ये लिख लोगे, लंग्स इन्फ्लेमेशन के बाद क्या क्या लिख लोगे, damage to bronchial tree, lung parenchyma, ठीक है ना, इसका डिस्ट्रक्शन इंक्रीज कर गया। अब यहाँ से कोई एक पकड़ लो, एक पकड़ लो डेथ ऑफ एयरवे, यहाँ से एक पकड़ लो loss of elasticity, airway trapping और म्यूकस ट्रैपिंग, और ऐसे मतलब कोई एक पकड़ करके भी चलोगे तो अपनी पैथोजेनेसिस क्रिएट कर सकते हो। एटलीस्ट उसमें क्या याद रखना आसान होगा। सारे अगर याद नहीं है, कोई एक आध छूट जाएगा तो फर्क नहीं पड़ेगा। लिखने के अपने अपने तरीके होते हैं, इसमें और छोटे तरीके से लिख सकते हैं हम लोग, उसको बाद में डिस्कस करेंगे एग्जाम से पहले, ठीक है, शॉर्ट वाले तो उसमें तरीके में। अभी फिलहाल हमें पूरा डिटेल में समझना है, ठीक है। तो इसको शॉर्ट भी याद रख सकते हो, कोई जरूरी नहीं है अगर पूरा याद नहीं है, फिलहाल कोशिश करो पूरा याद करने के लिए। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट है क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। अब ये तो भाई सबको पता है क्या क्या होता है। सबसे शुरुआत में क्या होगा, at first you may have no symptom, ऐसा हो सकता है कि तुम्हें कोई सिम्टम नजर ही नहीं आए, और ओनली माइल्ड सिम्टम या बहुत हल्के सिम्टम्स होंगे। As the disease gets worse, जैसे जैसे डिजीज बदतर होती जाएगी, your symptoms usually become more severe, वो और भी ज्यादा सीवियर होती चली जाएगी, खतर मतलब, अ, डेंजर मोड पे वो चल पहुंचेगी। They can include, अब सिम्टम में क्या क्या हो सकता है, फ्रीक्वेंट कफिंग, लगातार खांसी आएगी, cough that produce lot of mucus, और खांसी आएगी तो खूब सारा कफ निकलेगा, वीजिंग साउंड आएगा, गले से सीटी ऐसी आवाज आएगी, एनर्जी नहीं लगेगी तुमको, लगेगी हर समय थकान थकान सी, विस्लिंग और squeaky sound when you breathe, जब आप साउंड लोगे, ओ साउंड लोगे, जब आप ब्रीथ करोगे तो एक स्क्यूजी साउंड आओगे, जैसे कोई चीज सिकुड़ सी रही है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस लेने में दिक्कत, स्पेशली विद फिजिकल एक्टिविटी, और खासकर तब जब कोई फिजिकल काम करोगे तो सांस नहीं आएगी, यानी कि सांस दम उखड़ेगा। Tightness in your chest, chest में जकड़न से लगेगी। सम पीपल विद, ठीक है, ये तो हो गए कॉमन सिम्टम्स। अब क्या कह रहा है, कुछ लोग जो होते हैं COPD get frequent respiratory infection such as cold and the flu. Some people with COPD, जिनको copd होता है उनको कोल्ड और फ्लू बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा। इन सीवियर केसेस, जब केस बहुत ही सीवियर होते हैं, COPD can cause weight loss, weight में भी लॉस आ सकता है, कमजोरी आ जाएगी लोअर मसल्स में, and swelling in your ankles, feet and leg, पैरों में स्वेलिंग आ सकती है, ठीक है, और लोअर एंकल में क्या आ जाएगा, वीकनेस आ जाएगी, तो, अ, लोअर मसल्स में ये सारी कंडीशंस क्रिएट हो सकती हैं, ठीक है ना। आप सोचो पैर का दर्द, पैरों की दिक्कत और लंग्स की प्रॉब्लम, कोई कोरिलेट कर पाएगा जल्दी? जो अच्छे डॉक्टर होंगे वही इसको कोरिलेट कर पाते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की बात करें तो सीधी सी बात है, स्मोकिंग छुड़वा दो। ऑक्सीजन थेरेपी, ऑक्सीजन थेरेपी में क्या है, जब सीवियर कंडीशन हो जाती है तो ऑक्सीजन दी जाती है। Oxygen therapy is frequently provided along with pharmacological intervention, बीच बीच में फार्माकोलॉजिकल इंटरवेंशन चलता है, मतलब फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी चलता रहता है टू ट्रीट अंडरलाइंग हाइपोक्सेमिया। ये जो ऑक्सीजन की कमी हो रही है ना copd में, उसको दूर करने के लिए हमें ऑक्सीजन थेरेपी भी चलानी पड़ती है। Vaccination, all patient with COPD should be given annual influenza vaccination, ताकि जुकाम ना हो, जुकाम हुआ इन्फ्लुएंजा हो गया तो कंडीशन बहुत खराब हो जाती है।
Pulmonary rehabilitation, pulmonary rehabilitation programme serve as adjuvant to drug treatment to improve physical function, है ना। पल्मोनरी रिहेबिलिटेशन, वापस से हम चाहते हैं कि पल्मोनरी हमारा काम करना शुरू कर दे। Includes exercise, education and behavioural intervention. अपने एक्टिविटी में धीरे धीरे एक्सरसाइज को जोड़ो, एजुकेशन पढ़ें, कैसे कैसे चीज़ों को हम लोग ठीक कर सकते हैं, और अपने बिहेवियर में चेंज लेके आएँ। जो आपका खराब, आपका डिस्टर्ब बिहेवियर चल रहा है, बिहेवियर का मतलब रूटीन चल रहा है, उसको आप ठीक करें। तो नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट सब में लगभग एक ही जैसे मिलेंगे, ठीक है। फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट ये दिखाई पड़ रहा है, थोड़ा सा ब्लर हो गया आई थिंक, चलो आ, देखते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें दो कैटेगरी है, एक है इनहेल्ड सूंघने वाला, एक है क्या इनहेल्ड सूंघने वाला, और दूसरा क्या होगा खाने वाला, मेडिसिन खाने वाली। तो इसमें कौन आ जाएंगे, एंटी कोलिनर्जिक, ठीक है। इसमें कौन है, शॉर्ट एक्टिंग। शॉर्ट एक्टिंग का आगे लिखा हुआ है SAMA, short acting muscarinic antagonist, तो सामा कहा जाता है। LAMA long acting muscarinic antagonist, ठीक है ना, सामा लामा। इसमें इप्राट्रोपियम आ गया, टायोट्रोपियम आ गया, ठीक है, एक्लिडीनियम आ गया, इसमें दो दो दवाइयां याद कर लोगे। देन बीटा एड्रीनर्जिक एजेंट्स, नहीं दिख रहा तो मैं समझा दे रहा हूं, थोड़ा सा ब्लर हो गया ये। फिर आगे आते हैं short acting, short acting beta adrenergic agent, इसमें एल्ब्यूटिरॉल आ गया और एक आ गया पिरब्यूटिरॉल हो गया। लॉन्ग एक्टिंग में long acting beta adrenergic, LABA, SABA, SAMA, LAMA, ये याद रखेंगे, ठीक है। इसमें साल्मिटिरॉल आ गया, फॉर्मिटिरॉल आ गया, विलामिट्रॉल आ गया। नेक्स्ट है हमारे पास कोर्टिकोस्टेरॉइड, और ये आई लिखा हुआ आई सी एस, इनहेलेशनल कोर्टिकोस्टेरॉइड्स। क्या है ये, इनहेलेशनल कोर्टिकोस्टेरॉइड, इसलिए I C S. Beclomethasone, fluticasone, budesonide और साइक्लोसोनाइड। अब कई बार क्या होता है, सिंगल सिंगल ट्रीटमेंट जब काम नहीं करेगा तो हम लोग सामा के साथ साबा या लामा के साथ लाबा या इसके साथ इसका कॉम्बिनेशन को बनाएंगे। तो कंबाइंड में सामा साबा, ठीक है, या लामा लाबा, ठीक है, इप्राट्रोपियम और एल्बिटिरॉल। इसमें तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, टायोट्रोपियम और, ठीक है, और ये है हमारे पास लीड, ओलाडिट्रॉल, ठीक है ना, ये थोड़ा सा नाम दिक्कत आ रहा है देखने में, ठीक है, इसको मैं देख लूंगा, ब्लर हो गया थोड़ा सा, कोई बात नहीं। अब इसमें आगे आते हैं, इसकी कंबाइंड कर लेंगे, कंबाइंड बीटा एगोनिस्ट और आईसीएस, ठीक है ना, साल्मिटिरॉल, फ्लूटिकासोन, प्रोपियोनेट, ठीक है, ये इसमें तुम लोग याद कर लोगे। अब अगर उसके बाद भी कंडीशन खतरनाक है, फिर इन दोनों को भी आपस में मिक्स करेंगे, लामा, लाबा और आईसीएस, ठीक है ना। ये तो हो गया अपना इनहेलेशन, सूंघने वाला।
है ना। अब आता है सिस्टमेटिक। सिस्टमेटिक में क्या हो जाएगा, जो दवाइयां खाते हैं जिसमें हमारे कौन आएगा, xanthine, theophylline, aminophylline, doxofylline, then roflio, roflumilast, then उसके बाद कौन आ जाएंगे, एंटीबायोटिक्स आ गए हमारे पास। क्या आ गए, एंटीबायोटिक्स आ गए। ये देखना ही रहा है, इसको मैं क्लियर करके तुम लोगों को दे दूंगा, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा ब्लर हो गया ये। देन एंटीऑक्सीडेंट आ जाते हैं, देन बायोलॉजिकल्स आ जाएंगे, ठीक है। ये इसमें क्लियर नहीं है, थोड़ा सा मैं लिख उसमें करके समझा दूंगा, नाम है इसमें और कुछ नहीं है। तो फिलहाल क्या याद रखेंगे, दो चीजें ध्यान रखेंगे, एक सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक में क्या है, हम लोग दवाइयां खाते हैं जो हमारे ब्लड सर्कुलेशन में जाएगा, इसलिए इसको क्या कहा गया है, सिस्टमेटिक। क्लियर है। और वो ऊपर क्या था, इनहेलेशनल था। क्लियर है। ये नोट्स में तुमको क्लियर मिल जाएंगे, नोट्स को डाउनलोड कर लेना, वहां पे क्लियर दिखाई पड़ेगा तुम लोगों को। नेक्स्ट है हमारे पास जो मैं बता रहा था कि तुमको समझना है डिफरेंस, आखिरकार अस्थमा और copd में डिफरेंस क्या है। तो देखो क्या है, अस्थमा जो है वो रिवर्सिबल है, बैक हो जाएगा, ये इरिवर्सिबल है, हो गया तो हो गया। नो पैरेन्काइमल डिस्ट्रक्शन, जैसे मैं बता रहा था, एल्वियोलाई डिस्ट्रक्ट नहीं होंगी, यहाँ पे टिश्यू डिस्ट्रक्शन हो जाता है, टिश्यू डिस्ट्रॉय हो जाते हैं यहाँ पर। इस्नोफिल्स और टी सेल्स यहाँ पर है, प्राइमरली यहाँ पर कौन है, न्यूट्रोफिल है। Response well to steroid, less responsive to steroids. तो मेन यहाँ पे ध्यान रखोगे अगर स्ट्रक्चर वाइज तो ये है, ठीक है, स्ट्रक्चर वाइज मेन ध्यान रखने के लिए ये है और एक ये है। ये इन दोनों में डिफरेंस तुम लोगों को समझ में आएगा कि क्यों दोनों कंडीशन अलग है थोड़ी सी, ठीक है ना, क्लियर है बातें। और लास्ट में लेक्चर हमारा फिनिश हो जाता है। तो दोनों को मैं यही चाहूंगा, जो इससे पहले वाला लेक्चर था अस्थमा वाला और copd, दोनों को एक साथ पढ़ना, मतलब एक साथ का मतलब क्या है, एक पढ़ लो तो तुरंत फिर दूसरा ही पढ़ना, समझने में बहुत आसानी रहेगी, ड्रग्स काफी मिलते जुलते मिलेंगे तुम लोगों को, ठीक है ना। और क्या करना है वो तो बात तुमको पता ही है, रिवाइज करना है, ठीक है, रिविजन करना है। कोई भी डाउट है किसी भी चीज को लेकर के, ठीक है, तो क्या करना है, अगर कोई भी डाउट आ रहा है किसी भी चीज को लेकर के तो मेरे को इवन तुम लोग कॉल कर सकते हो इस बात को लेकर के, ये फोन नंबर यहाँ पे लेकर के, ठीक है। कोई ऐप को लेकर दिक्कत है, कोई कोर्स को लेकर दिक्कत है तो मेरे को कॉल कर सकते हो, ठीक है ना। पढ़ते रहें और किसी भी टाइप की लाइफ में कोई प्रॉब्लम है तो कोशिश करें उसे दूर करें, पढ़ाई पे पूरा ध्यान दें और रिवाइज करते रहें। क्या करते रहें, रिवीजन करते रहें। क्लियर है? All the best.